नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज की वीडियो में हम बनाएंगे मुंह में घुल जाने वाली चीनी की बर्फ़ी, जो कि खाने में काफ़ी टेस्टी होती है, एकदम मुंह में घुल जाने वाली बनेगी और बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम सामान में बहुत ही कम समय में बन के तैयार हो जाती है। और आप इसे किसी भी व्रत उपवास में बना के खा भी सकती हैं और भगवान को भोग भी लगा सकती हैं, प्रसाद के रूप में भी चढ़ा सकती हैं। ऐसे भी मीठा खाने का मन कर रहा है, घर में बच्चों को बहुत पसंद आती है, मेरे बच्चे तो इसे बहुत पसंद करते हैं। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक कटोरी ले लेनी है, जिस कटोरी से आप चीनी लेंगे उसी से पानी और दूध लेना है। तो इसे बनाने के लिए हमेशा मोटी तली की कढ़ाई का इस्तेमाल करिए। एक कटोरी चीनी थी तो यहाँ पर एक चौथाई कटोरी मैंने पानी लिया है और इसी कटोरी से एक चौथाई कटोरी मैंने दूध का इस्तेमाल किया है। तो दूध बिल्कुल ऑप्शनल है, आपका मन करे तो डालिए, नहीं तो नहीं भी डालेंगे, बिना दूध के भी आप इसे बना सकती हैं। और गैस को मीडियम फ्लेम पर खोल के दूध और चीनी पानी को एक साथ थोड़ी देर घुलने देना है। जब चीनी पानी दूध एक साथ अच्छी तरह से घुल जाए तब आप आंच को बढ़ा सकती हैं। और दूध डालने से क्या होता है कि जो बर्फ़ी है ना, थोड़ी सी टेस्ट में भी अच्छी लगती है और इसका जो कलर है बनने के बाद बहुत ही प्यारा सा आता है। और यहाँ पर प्लेट में मैं थोड़ा सा घी लगा ले रही हूँ क्योंकि बर्फ़ी का डो तैयार होने के बाद टाइम नहीं मिल पाता है। और इसे चलाते हुए पका लेना है, मुश्किल से पाँच से सात मिनट तेज़ आंच पर पकाना होगा। उसके बाद इसकी चाशनी तैयार हो जाएगी। बस आपको चाशनी अच्छे से पहचाननी है, चाशनी अच्छे से पहचानेंगे तो बर्फ़ी बहुत ही अच्छी बन के तैयार होगी। तो इस तरह का जब मिश्रण गाढ़ा हो जाए तो इसे चेक कर लेना है एक कटोरी में। और तब तक हम गैस को बंद करेंगे क्योंकि यहाँ पे चाशनी हमारी कड़ी हो जाएगी, बर्फ़ी भी कड़ी हो जाएगी। और ठंडा होने के बाद दो उंगलियों के बीच में चिपका के इस तरह से देखिए, इस तरह की चाशनी तैयार है तो बिल्कुल परफेक्ट है। आप या फिर इसे कड़ी चाशनी भी आप तैयार करके बना सकती हैं, पर वह बर्फ़ी थोड़ा ज़्यादा कड़ी हो जाती है। अब इस मिश्रण को चलाते हुए ठंडा कर लेना है, बिल्कुल इस तरह से लगातार चलाना है, मुश्किल से पाँच से छः मिनट लगेंगे। ये मिश्रण जैसे जैसे ठंडा होगा एकदम डो फॉर्म में आ जाएगा। और हमेशा इस चीनी की बर्फ़ी को बनाने के लिए मोटी तली की कढ़ाई का इस्तेमाल करिए, क्योंकि कढ़ाई भी थोड़ी देर तक गर्म रहती है तो वो भी मैटर करता है आपकी बर्फ़ी बनाने में। और दूध डालने के बाद कभी-कभी आपका जो मिश्रण है फट जाता है, कोई बात नहीं है, फट भी जाएगा तब भी आपकी बर्फ़ी जो है काफ़ी टेस्टी बन के तैयार होगी, क्योंकि वो इस तरह डो फॉर्म में आने के बाद पता नहीं चलता कि फटी हुई है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी जल्दी ये ठंडी हो रही है, जैसे जैसे ठंडी हो रही है डो फॉर्म में आ रही है। तो अब आपको इसे प्लेट में निकाल लेना है और प्लेट में निकालने के बाद इसे जितना पतला मोटा आपको फैला के आ, सेट करना है उतना पतला मोटा आप सेट कर सकती हैं, जैसी आपको पतली मोटी बर्फ़ी चाहिए उस हिसाब से। मैंने इसमें चीनी दूध के सिवा कुछ भी नहीं मिलाया। आपको अगर और कुछ डालना है, थोड़ा सा टेस्ट को बढ़ाना है तो इलायची पाउडर वगैरह डाल सकती हैं, ड्राई फ्रूट्स कट करके डाल सकती हैं, किसी भी तरीके से बना सकती हैं। लेकिन बिना किसी चीज़ मिलाए अगर दूध और चीनी से आप इसे बनाती हैं, फिर सिर्फ पानी से भी बनाती हैं तो ये बर्फ़ी काफ़ी टेस्टी बन के तैयार होती है। और अगर चाशनी आपने इस तरह से पहचानी है तो एकदम मुँह में घुल जाने वाली बन के तैयार होती है। तो हम इसे इस तरह से सेट होने के लिए छोड़ देंगे। मुश्किल से दस बारह मिनट लगते हैं इसे सेट होने में।
ये बर्फ़ी देखने में थोड़ी सी अच्छी लगे और खाने में स्वादिष्ट लगे, इसके लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा नारियल का बुरादा इसके ऊपर छिड़क दिया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास हो तो छिड़किए, ना हो तो कोई बात नहीं है, लेकिन थोड़ा सा छिड़क देंगे ना तो इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है और देखने में बहुत अच्छी लगती है। फैलाने के पाँच मिनट बाद ही ये सेट होने लगती है। तो अभी थोड़ी नरम है, इसे अपने मनपसंद आकार में आप काट के छोड़ दीजिए और मुश्किल से पाँच से सात मिनट के बाद आप इसमें से बर्फ़ी के टुकड़े अलग करके निकाल सकती हैं। ज़्यादा समय नहीं लगता है। अगर आपने चीनी पानी दूध का रेशियो अच्छी तरह से लिया है और उसे अच्छे से पकाकर चाशनी अच्छे से पहचानी है तो इस बर्फ़ी को बनने में मुश्किल से 10 से 15 मिनट ही लगते हैं। 10 से 15 मिनट के अंदर ही ये बन के तैयार हो जाती है और किसी भी व्रत, उपवास, पूजा में आप इसे बना के खा सकते हैं और प्रसाद के रूप में चढ़ा सकते हैं। और वैसे भी घर में मीठा खाने का मन कर रहा है, बच्चों को मन कर रहा है तो आप इसे तुरंत बना के दे सकती हैं। और देखिए 10 मिनट बाद ही कितनी आसानी से निकल जा रही है। इसे बनाने में बहुत आसान है। तो देख सकते हैं कितनी प्यारी सी बर्फ़ी हमारी बनके तैयार हुई। देखने में कितनी प्यारी लग रही है, खाने में भी बहुत टेस्टी ये बनके तैयार होती है, एकदम मुंह में घुल जाने वाली। एक बर्फ़ी मैं आप लोगों को तोड़ के भी दिखाती हूँ कि ये बर्फ़ी कितनी मुंह में घुल जाने वाली बनके तैयार हुई है। बस आप पहली बार इस बर्फ़ी को बना रही हैं तो एकदम थोड़ी सी चीनी से बनाइए, एक छोटी सी कटोरी से नाप के बनाइए, ताकि अगर आपका चाशनी ख़राब भी हो जाती है, क्योंकि चाशनी ही ख़राब होती है तभी आपकी मिठाई नहीं बन पाती है। अगर आपकी चाशनी ख़राब हो जाती है तो उसमें चाय पत्ती अदरक डाल के आप चाय बना के पी सकती हैं, बिल्कुल भी आपका नुकसान नहीं होगा। और इसकी आवाज़ से भी आपको पता चल जाएगा कि ये बर्फ़ी कितनी अच्छे से सेट हुई है। तो आप भी अपने घर पे इस बर्फ़ी को ट्राई करिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिए। और अगर चैनल पर नए हैं, मेरी और भी ऐसी आसान रेसिपी देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आप लोगों से मिलती हूँ फिर किसी अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।